स्वागत है भाई एक और शानदार वीडियो में। एंड ये जो की आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये बिलोंग करती है इस प्रोडक्ट को। इंडियन मार्केट की one of the most popular SUV ये है Scorpio एन हमारे सामने खड़ी है। बेस वेरिएंट ये खड़ा हुआ है Z2 diesel के अंदर मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी खड़ी है। एंड अभी हाल फ़िलहाल में Scorpio एन की सेफ्टी रेटिंग में भाई फाइव स्टार मिले हैं। बट आपके लिए थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग हो सकता है क्योंकि Z2 and Z4 के अंदर आपको फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग देखने को नहीं मिलेगी। उसका रीज़न है, जो फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग मिली है वो सिर्फ़ उसी वेरिएंट को मिली है जिसके अंदर आपको इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम देखने को मिलता है। उसके अलावा अगर आप इस फीचर के अलावा दूसरा वेरिएंट कोई लेते हैं तो उसमें आपको फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग देखने को नहीं मिलेगी। ब्लैक कलर हमारे सामने खड़ा है, गाड़ी की लुक्स आप देख लो भाई, काफ़ी शानदार गाड़ी देखने में लग रही है। अलॉय वगैरह जो है कस्टमर ने अलग से लगवाए हैं एस एस थ्री पार्ट है, अदरवाइज़ आपको बेस वेरिएंट में स्टील रिम देखने को मिलते हैं। एक्सशोरूम कॉस्ट करता है sixteen lakh forty eight thousand diesel के अंदर एंड वहीं आप जाते हैं पेट्रोल पर तो करीब आपको पैंतालीस हज़ार रुपये सस्ती पड़ती है, उसका एक्सशोरूम कॉस्ट करता है सिक्सटीन लाख थ्री थाउज़ेंड। अब इस प्राइस पॉइंट पर आपको क्या कुछ फीचर देखने को मिलते हैं, क्या कुछ माइलेज है, क्या कुछ स्पेस है, सारी चीज़ें वीडियो में कवर करने वाले हैं, वीडियो के एंड तक बने रहो। तो की से स्टार्ट करते हैं भाई, कुछ इस तरीके की फ्लिप की आपको देखने को मिलती है दोनों ही, बाकी दोनों ही आपकी नॉर्मल की है। रिमोट सेंटर लॉकिंग का ऑप्शन आपको नहीं दिया है। एंड की को रखते हैं पॉकेट में, फ्रंट लुक की बात कर लेते हैं। एंड ये कुछ इस तरीके की एग्रेसिव सी फ्रंट लुक आती है अपनी पूरी गाड़ी की। सेंटर में आपको मिलता है क्रोम के साथ महिंद्रा का लोगो एंड रेडिएटर ग्रिल जो है ये आपको मिलने वाली है मैट फिनिश के अंदर ब्लैक एंड ये इनके ऊपर आपको मिल जाता है ग्लॉसी फिनिश। हेडलैम्प्स वगैरह की बात करें तो ड्यूअल हेलोजन बल्ब के साथ आपको हेडलैम्प देखने को मिलते हैं, एक आपका लो बीम के लिए, एक हाई बीम के लिए। टर्न इंडिकेटर जो है वो आपको इधर देखने को मिलेगा। बेस वेरिएंट है तो फॉग लैम्प वगैरह भाई मिसिंग है, एक्सेसरीज में आप अलग से लगवा सकते हैं, आपकी चॉइस है। एंड अब बात की जाए इंजन वगैरह की तो टोटल दो इंजन ऑप्शन गाड़ी के अंदर आते हैं, two litre turbocharge petrol engine and two point two litre turbocharge diesel engine जो भी हमारे सामने खड़ा है। पावर एंड टॉर्क की बात की जाए तो ये इंजन आपको डिलीवर करता है 172 bhp की पावर एंड टॉर्क प्रोड्यूस करने वाला है 400 न्यूटन मीटर का। वही अगर आप जाते हैं पेट्रोल पर तो उसमें ये इंजन आपको डिलीवर करता है 175 bhp की पावर एंड टॉर्क प्रोड्यूस करता है 380 न्यूटन मीटर का। बाकी भाई पावर एंड टॉर्क तो ऑलमोस्ट आपकी सिमिलर है, कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। फ़र्क जो आता है आपको माइलेज में देखने को मिलता है। एआरआई जो क्लेम करती है पेट्रोल के अंदर 14 की करती है एंड diesel के अंदर जो आपकी करती है 18.5 की करती है, तो करीब साढ़े चार की माइलेज का फ़र्क आ जाता है। बाकी अगर आप दिल्ली एनसीआर में गाड़ी प्लान नहीं कर रहे हैं तो आप डेफिनेटली diesel पे जा सकते हैं भाई, ज़्यादा आपको कॉस्टली भी नहीं पड़ती है, माइलेज आपको अच्छी मिल जाती है, पावर टॉर्क आपको ज़्यादा मिल जाते हैं। बाकी अगर दिल्ली एनसीआर में आप प्लान कर रहे हैं तो फिर भाई थोड़ी सी सोचने वाली बात हो जाती है क्योंकि diesel की वैलिडिटी आपकी दस साल होती है एंड पेट्रोल की वैलिडिटी आपको पंद्रह साल देखने को मिलेगी। एंड ये कुछ इस तरीके की साइड प्रोफाइल देखने को मिलती है आपको पूरी गाड़ी की। टायर साइज़ की बात करें तो इधर आपको मिलने वाला है आर सेवनटीन का टायर साइज स्टील रिम के साथ। अलॉय जो है आपके अलग से लगे हैं भाई, करीब सत्तर हज़ार रुपये कॉस्ट इनकी है, शोरूम से आपके लगे हैं। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स मिलती है एंड रियर में भी आपको मिलने वाली है डिस्क ब्रेक।
व्हील आर्च क्लाइडिंग इधर आपको मिल जाती है एंड साइड क्लाइडिंग वगैरह आपको देखने को मिल जाएगी मैट फिनिश के अंदर ब्लैक। एंड ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 187 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिलने वाला है इस गाड़ी के अंदर। ओ आर वी एम मिलते हैं आपको मैट फिनिश के अंदर black with LED turn indicator and door handle वगैरह भी आपको मैट फिनिश के अंदर ब्लैक देखने को मिलते हैं। एंड क्योंकि गाड़ी जो है अभी ब्लैक कलर में खड़ी है तो आपके मैच हो रहे हैं, ये ऐसे लग नहीं रहे हैं कि आपके अलग मिल रहे हैं। बाकी आप वाइट या कोई दूसरा कलर लेंगे तो ये आपको थोड़े से अलग दिखेंगे, थोड़े अजीब दिखेंगे। बी पिलर आपको मैट फिनिश के अंदर ब्लैक मिलता है एंड सी पिलर भी आपको मैट फिनिश के अंदर ब्लैक मिलता है। बाकी टॉप पर आपको रूफ रेल्स वगैरह कुछ भी देखने को नहीं मिलेंगी। एंड ये कुछ इस तरीके की रियर प्रोफाइल आती है अपनी पूरी गाड़ी की। सेंटर में आपको मिल जाता है क्रोम के साथ महिंद्रा का लोगो, Scorpio एन की बेजिंग आपको देखने को मिल जाएगी। एलईडी टेल लैंप आपको मिलते हैं, टर्न इंडिकेटर वगैरह जो है वो भी आपको एलईडी देखने को मिलेंगे। And high mounted stop lamp आपको मिल जाता है एंड टॉप पर आपको मिलता है body colour shark fin antenna. दो आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर मिलने वाले हैं एंड बिल्कुल बॉटम में आपको मिलते हैं rear fog lamp with reflector. Spare wheel वगैरह जो है बिल्कुल आपको नीचे माउंटेड है। एंड बात की जाए बूट वगैरह की तो बूट ओपन करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ये कुछ यहाँ पर चार बॉक्सेस आपके रखे हैं, ये जो है गाड़ी के रिम रखे हैं एंड ये कुछ 460 लीटर का बूट स्पेस आपको देखने को मिलता है। जो थर्ड रो है वो फोल्ड करने के बाद, अगर आप फोल्ड नहीं करते हैं तो भाई आपको क्या ही स्पेस मिलता है, कोई पिट्ठू बैग वगैरह आप यहाँ पर रख पाएंगे, इससे ज़्यादा स्पेस आपको देखने को नहीं मिलेगा। एंड ये कुछ इस तरीके का ड्यूअल टोन इंटीरियर आपको देखने को मिलता है। मैट फिनिश के अंदर ब्लैक एंड ये ब्राउन सा टोन आपको दे दिया है। एंड डोर्स वगैरह आप देखते हैं तो सेम पैटर्न के साथ ड्यूअल टोन डोर आपको देखने को मिलते हैं। सॉफ्टस वगैरह का यूज़ कहीं भी नहीं किया है, पूरा ही पार्ट आपको प्लास्टिक मिलने वाला है। ऑल पावर विंडो मिलती है एंड कोई भी विंडो आपको वन शॉट डाउन नहीं मिलेगी। हैवी सा आपको मिलता है मैट फिनिश के अंदर door handle and door lock अभी आपको मैट फिनिश के अंदर ब्लैक देखने को मिलेंगे। एंड ये भी पोलोथीन से कवर है, इधर आपको कुछ स्पेस मिल जाता है, करीब एक लीटर की बोतल आप यहाँ पर रख पाएंगे। एंड इधर आपको डायरी वगैरह के लिए स्पेस मिल जाता है। चारों ही डोर्स में आपको स्पीकर वगैरह तो नहीं मिलते, बट स्पीकर के लिए आपको जगह मिल जाती है। एंड इधर भाई जो है स्पीकर लगे भी हैं, इंफोटेनमेंट कस्टमर ने शोरूम से लगवाया, तो चारों ही डोर्स में स्पीकर भी इंस्टॉल हुए हैं। एंड अब बात की जाए सीट्स वगैरह की तो फुल्ली फैब्रिक सीट आपको देखने को मिलती है एंड काफ़ी सॉफ्ट सी है। फोर वे मैनुअल एडजस्टेबल के साथ आती है, सिक्स वे एडजस्टेबल का ऑप्शन नहीं है। इससे ऊपर वाले वेरिएंट में आपको सिक्स वे एडजस्टेबल देखने को मिल जाएगी। Driver and co driver headrest आपको हाइट एडजस्टेबल मिल जाते हैं। एंड अब बैठते हैं गाड़ी के अंदर। तो स्टीयरिंग व्हील आप देखो यार, फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील आपको मिलने वाला है। टिल्ट फंक्शन के साथ आता है, हाइट अकॉर्डिंग आप अप डाउन एडजस्ट कर पाएंगे। टेलीस्कोपिक नहीं है। लेफ्ट में आपको मल्टीमीडिया के कंट्रोल मिल जाते हैं, राइट में आपको मिलता है ब्लैंक। एंड राइट साइड आप देखते हैं तो ये आपको जो है एम आई डी के कुछ कंट्रोल मिल जाते हैं। आइडल स्टार्ट स्टॉप आपको मिल गया, लाइट लेवलर एंड हुड वगैरह ओपन करने के लिए आपको उधर मिल जाता है। एंड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में आपको एक बार दिखा दूँ, इग्निशन कर लेते हैं ऑन।
एंड ये कुछ इस तरीके का भाई एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है। एंड ये सेंटर में फोर इंचेस की डिजिटल डिस्प्ले पर्सनली मेरा ये फेवरेट है भाई। एनालॉग जो है क्लासी लुक देता है। लेफ्ट में आपको आरपीएम मीटर मिल जाता है राइट में आपको मिल जाता है स्पीडोमीटर एंड ये डोर ओपन है, कितने किलोमीटर गाड़ी चली है फ्यूल गेज टेम्परेचर एंड बाकी कितने किलोमीटर गाड़ी और चल सकती है, ये कुछ इन्फॉर्मेशन आपको इधर दिख जाएगी। एंड सेंटर में आप देखते हैं तो नाइन इंचेस का एंड्रॉयड टच सिस्टम जो है कस्टमर ने अलग से लगवाया विद फोर स्पीकर तो ये भाई आपका कॉस्ट करता है अराउंड ट्वेंटी एट थाउजेंड शोरूम से अट्ठाईस से तीस हज़ार रुपये के आसपास ये आपको कॉस्ट करेगा। एंड्रॉयड सिस्टम है, बाकी रिवर्स पार्किंग कैमरा नहीं लगा है। अदरवाइज बेस वेरिएंट में ये आपको ब्लैंक देखने को मिलता है। एसी पैनल आपके हो गए एंड सेंटर में आप देखते हैं भाई मैनुअल एसी आपको मिल जाता है। हज़ार्ड बटन इधर आपको मिल गया एंड इधर आप देखते हैं तो एक आपको ऑक्सपोर्ट एंड एक यूएसबी पोर्ट मिलता है। ये आपको जो है अभी यूएसबी वगैरह कनेक्ट करने के लिए है, बाकी आप चार्जिंग के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं इमरजेंसी में। एंड इधर आपको कुछ स्पेस मिलता है फ़ोन वगैरह रखने के लिए कुछ ये स्पेस हो गया। सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी खड़ी है, बाकी सिक्स स्पीड एटी का ऑप्शन भी आता है। टू कप होल्डर्स आपको मिल गए, मैनुअल हैंड ब्रेक आपको मिल जाती है एंड सेंटर में एक आपको मिलता है आर्मरेस्ट एंड सॉफ्टस वगैरह का यूज़ कहीं भी नहीं किया है, ये भी आपको प्लास्टिक मिलने वाला है। स्लाइड फंक्शन के साथ नहीं आता बट ओपनेबल है एंड ओपन आप करते हैं तो ये कुछ आपको स्पेस देखने को मिलेगा इसके अंदर। करीब एक कैन आप यहाँ पर रख पाएंगे, कुछ ये इतना स्पेस मिलने वाला है। एंड टॉप पर आप देखते हैं मैनुअल डिमिंग फंक्शन के साथ आपको मिलता है आईआरवीएम, कुछ इस तरीके से आप इसको एडजस्ट कर पाएंगे। एंड ग्लव बॉक्स की बात करें तो ये कुछ इतना बड़ा आपको ग्लव बॉक्स देखने को मिलता है। फर्स्ट एड किट रखी है, सर्विस बुक वगैरह, लेदर पाउच आप यहाँ पर रख सकते हैं। ये कुछ आपको स्पेस मिलता है, डिसेंट इनफ स्पेस है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। एंड डैशबोर्ड अगेन आप देखो भाई, ये आपका मैट फिनिश के अंदर ब्लैक हो गया एंड ये ब्राउन सॉफ्टस वगैरह का यूज़ कहीं भी नहीं किया है। दो एयरबैग आपको मिलने वाले हैं, को ड्राइवर एंड ड्राइवर। एंड अब चलते हैं रियर वाली सीट पर, रियर में आपको क्या स्पेस मिलता है, बट उससे पहले हम अपनी ड्राइवर सीट को कर लेते हैं हाइट अकॉर्डिंग एडजस्ट। एंड ये आगे भी हम रियर में सेकंड रो के अंदर ये आपको सिक्सटी फोर्टी सेपरेट ऑप्शन के साथ देखने को मिलती है। अपने हिसाब से आप इसको फोल्ड कर सकते हैं एंड को ड्राइवर साइड से आप फोर्टी परसेंट हिस्सा फोल्ड करते हैं तो आप थर्ड रो में इनग्रेस कर पाएंगे। एंड डोर्स वगैरह आप देखते हैं तो सेम पैटर्न के साथ आपको डोर देखने को मिलते हैं। सॉफ्ट टच वगैरह का यूज़ कहीं भी नहीं किया है, ये भी आपको पार्ट पूरा प्लास्टिक मिलने वाला है। करीब एक लीटर की बोतल आप इधर भी रख पाएंगे एंड स्पीकर वगैरह के लिए जगह आपको रियर डोर्स के अंदर भी मिल जाती है। बाकी अभी स्पीकर इंस्टॉल है इसमें एसेसरीज में। एंड अब बात कर लेते हैं सीट पर स्पेस की। तो नी रूम आप देखो यार, कुछ इस तरीके से हाथ ओपन करने के बाद ये कुछ जगह यहाँ पर बचती है, ये कुछ आपको नी रूम देखने को मिलेगा। किसी भी तरीके से आप पैर रिलैक्स आप बैठ पाएंगे। एंड जो ड्राइवर सीट है वो हमने अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट किया है एंड मेरी जो हाइट है 5.6 फीट है, उसके हिसाब से ये सीट एडजस्ट है। बाकी 6 फीट का बंदा बैठता है तो भी भाई अच्छा खासा स्पेस आपको देखने को मिलेगा। थाई सपोर्ट वगैरह अच्छा खासा मिलने वाला है। ये जरा सा जो कर्व आप देख रहे हैं आपको थाई सपोर्ट के लिए मिलता है।
तीन लोग इजीली बैठ पाएंगे, शोल्डर रूम अच्छा खासा मिलने वाला है। एंड जो रियर वाली सीट है ये, ये आप रक्लाइन कर सकते हैं इसको, टू वे मैनुअल एडजस्टेबल है, फोल्ड के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं या फिर रक्लाइन के लिए आप इसको और पीछे एडजस्ट कर सकते हैं। दो हेडरेस्ट आपको हाइट एडजस्टेबल मिलते हैं एंड सेंटर में एक आपको मिलता है फिक्स्ड एंड सेंटर में एक आपको आर्मरेस्ट मिलता है foldable with two cup holders. अभी जो है पोलोथीन से कवर है तो अनफोल्ड नहीं कर सकते। एंड रियर एसी वेंट वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे रियर पैसेंजर के लिए। एंड इधर आपको मिलता है एक ही टाइप सी पोर्ट फोन वगैरह चार्ज करने के लिए। एंड टॉप पर आप देखते हैं तो दो रीडिंग लैंप आपको मिलते हैं, एक उधर आपको मिलता है फ्रंट वाली रो में एंड एक ही आपको बिल्कुल टॉप पर मिलता है सेंटर में second row and third row के लिए। तो टोटल दो रीडिंग लैंप आपको मिलने वाले हैं। तो ये थी भाई अपनी सेकंड रो। स्पेस वगैरह की, कंफर्ट वगैरह की तो किसी तरीके की कोई दिक्कत मेरे को नहीं लगी। तो यार ये थी आपके सामने Mahindra Scorpio N का बेस वेरिएंट है Z2 diesel के अंदर मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ। एक्सशोरूम वगैरह की मैं पहले भी बात कर चुका हूँ, साढ़े सोलह लाख रुपए एक्सशोरूम कॉस्ट करता है इस वाले वेरिएंट का, sixteen lakh forty eight thousand. On road की बात की जाए तो करीब दो लाख रुपए आपके और प्लस हो जाएंगे इंश्योरेंस, रजिस्ट्रेशन एंड टीसीएस वगैरह इंक्लूड करके, तो करीब साढ़े अठारह लाख रुपए की ये गाड़ी आपको ऑन रोड पड़ जाएगी। एंड साढ़े अठारह लाख में भाई आपको अच्छी खासी पॉपुलर एसयूवी देखने को मिल जाती है। पॉपुलर एसयूवी ये है, पावरफुल इंजन के साथ आपको देखने को मिलती है, तो साढ़े अठारह लाख रुपए में अच्छी खासी डील ये हो जाती है। बाकी आपको गाड़ी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं एंड वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.